तो अभी मैं समझाने वाला हूं quadratic equation का एक्सरसाइज 4.1। आज हम 4.1 करेंगे। इसके पहले मैंने पूरा का पूरा आपको इंट्रोडक्शन समझा दिया था। बोलो समझा दिया था कि नहीं समझा दिया? पूरा हर एक चीज अच्छे समझा दिया। अब मैं क्वेश्चन बाय क्वेश्चन पे आ गया हूं। तो हम बात करेंगे एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 इस लेक्चर में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 में हमको quadratic equation को फॉर्म करना है। क्वेश्चन नंबर 1 में हमको बताना है कि quadratic equation है या नहीं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि क्या है quadratic equation, क्या है quadratic equation, क्या है। तो quadratic equation में सबसे पहले तो इक्वेशन है। क्वाड्रेटिक का मतलब होगा कि जिसकी डिग्री, जिस, जिस इक्वेशन की डिग्री, डिग्री का मतलब हाईएस्ट पावर कितनी होगी, 2, तो वो एक quadratic equation फॉर्म करेगी। जैसे मैंने कहा x square plus two x plus one is equal to क्या हो जाएगा, 0। तो ये जो बन जाती है इसको हम बोलते हैं quadratic equation. एक इंपॉर्टेंट बात, इसका जनरल फॉर्मूला मैंने बताया था इसका जनरल लेवल पे, तो मैंने कहा था a x square plus b x plus c is equal to 0। ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही है, बस इसके अंदर इक्वल टू साइन आ जाता है और एल एच एस और आर एच एस आ जाते हैं, है ना। अगर बस इंपॉर्टेंट बात यह है कि ए की वैल्यू कभी भी 0 नहीं होना चाहिए। अगर ए की वैल्यू 0 हो जाएगी तो वो क्वाड्रेटिक नहीं बनेगा, वो क्वाड्रेटिक रहेगा ही नहीं बे, है ना। <laughs> चलो ठीक है, आप समझते हैं कि क्या क्या क्वाड्रेटिक, क्या एक ही नेसेसिटी है बस, क्या नेसेसरी है कि भाई साहब इसकी हाईएस्ट पावर सॉल्व करने के बाद क्या हो, 2 हो, यानी डिग्री क्या हो, 2। चलो शुरू करते हैं। तो लिखा हुआ है हमारे पास सबसे पहला वाला लिखा ए ए ए वाला है, ठीक है। हालांकि किताब में ए बी सी डी ना देके ये दिया हुआ है, ठीक है ना। चलो करते हैं। तो x प्लस वन का whole square is equal to 2 multiplied by x minus three, ठीक है। अब इसको किससे खोल सकते हैं हम, a plus b whole square के फॉर्मूले से खोल सकता है। तो ये हो जाएगा x square plus two x plus one is equal to two times of x, two का मल्टीप्लाई एक्स से, माइनस टू थ्री जा कितना हो जाएगा, 6। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलो। अब देखो टू एक्स इधर आएगा तो माइनस का, यानी 2 से 2 कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, बचा कितना x square plus one, minus इधर आया तो plus six is equal to 0। Answer आएगा x square plus seven is equal to 0। बेटा प्यारे बच्चों ये एक quadratic equation है, ठीक है। This is an quad, this is an, this is a quadratic equation. क्यों है ये quadratic equation? क्योंकि इसमें जो वेरिएबल की डिग्री है वो कितनी है, 2। इसका मतलब ये एक quadratic equation है। Yes it is. Next ये वाला कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है x square minus of two x, x square minus of two x बरोबर minus sign of two multiplied by three minus x, तो आ जाएगा x square minus of two x equal to minus plus minus two three जा six, minus minus plus two into x two x. अब यहाँ गलती मत करना, जैसे यहाँ गलती करी, यहाँ गलती कर सकते थे कि टू एक्स और टू एक्स कट गए हैं तो यहाँ से भी टू एक्स और टू एक्स कट जाएँगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जब ये टू एक्स इधर जाएगा तो ये प्लस का हो गया माइनस, तो आएगा x square minus of two x तो यही था, और ये वाला भी माइनस ऑफ टू एक्स, ये माइनस सिक्स इधर आएगा तो क्या हो जाएगा plus six is equal to zero. और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब ये माइनस जीरो कैंसिल नहीं होगा, यानी x square minus minus plus minus of four x plus of six is equal to zero. क्या ये एक quadratic equation है? जल्दी बताओ। Yes sir, it is a quadratic equation. क्यों? क्योंकि इसकी डिग्री कितनी है? टू। बस यही चलना है, यही देखना है पूरे के पूरे क्वेश्चंस में। ये जितने भी क्वेश्चन लाइन्स हैं, वैसे दो छोड़े मैंने, है ना, लाइन से ये लास्ट वाला ले लिया है और एक ये वाला ले लिया। ये जितने भी क्वेश्चन हैं इन सब में हमें ये चेक करना है कि बस quadratic equation बनना चाहिए, यानी वेरिएबल की पावर कितनी होना चाहिए, टू होना चाहिए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये भी, ये भी है x minus two into x plus one, तो ये हो गया x minus two into x plus one बरोबर x minus one into x plus three into x plus three. अब इसको सॉल्व करना है कैसे, देखो ध्यान से। पहले x का मल्टीप्लाई x से, फिर उसी का मल्टीप्लाई वन से, फिर टू का मल्टीप्लाई x से, फिर टू का मल्टीप्लाई वन से, ऐसे इसको भी सॉल्व करना है। मतलब पॉलिनोमियल्स को मल्टीप्लाई करना आना चाहिए, बाइनोमियल को बाइनोमियल से मल्टीप्लाई करना है, क्लास नाइन का basic. X into x x square, x into one x minus of two x plus minus minus two is equal to x square, x का मल्टीप्लाई थ्री से तो three x minus of x minus of three. अब ध्यान से देखने पर ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर आपस में कट हो जाएँगे। क्यों हो जाएँगे? क्योंकि इक्वल टू के साथ हैं और दोनों का साइन सेम है, तो जब ये प्लस का इधर आएगा तो माइनस कैंसिल हो गया, है ना। अब ध्यान से देखना, बची नहीं, quadratic equation है ही नहीं। क्यों नहीं है quadratic equation? क्योंकि हाईएस्ट पावर कितनी नहीं है, टू, यानी ये वाली तो भाई साहब नहीं है। ये वाली भी चेक कर लेते हैं, ठीक है, कर लें। देखो क्या है, x minus three multiplied by two x plus one in is equal to two x plus one is equal to x multiplied by x plus five. मेरे ख्याल से यही है ना, एक्स प्लस फाइव, हाँ बिल्कुल सही। तो x का मल्टीप्लाई पहले टू एक्स से तो आएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर आएगा प्लस एक्स, फिर आएगा माइनस ऑफ थ्री टू जा सिक्स, माइनस थ्री वन जा थ्री, X square plus five x. अब आप मत बोल देना सर ये भी कट जाएगा, अब यहाँ टू एक्स स्क्वायर है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो इसको इधर लेके आ जाओ, उसको भी इधर ले आओ, तो आएगा two x square minus of x square, इन दोनों को सॉल्व करने पर तो आ जाएगा माइनस ऑफ फाइव एक्स, ये आ जाएगा माइनस ऑफ फाइव एक्स और माइनस थ्री ऑलरेडी था is equal to zero. Two x square में से बचा एक्स स्क्वायर, माइनस माइनस हो गया प्लस फाइव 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 प्लस फाइव टेन, आंसर आएगा minus three is equal to zero. और मेरे प्यारे बच्चों ये भी एक quadratic equation है, इसका मतलब this is a quadratic equation, third वाला नहीं है, बस सब अपने अपने आंसर चेक करते जाओ, ठीक है। अगला है x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर, तो ये देख लो x square minus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर। मेरे ख्याल से यही क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कभी भी गलती मत करना, एक्स प्लस थ्री एक्स है तो लो भैया एक्स प्लस थ्री एक्स, तो ये तो ऑलरेडी खुला हुआ है तो इसको ऐसे ही रहने दो और इसको होल स्क्वायर के फॉर्मूले से खोल दो तो आ जाएगा x square two a b, two into x into two यानी टू टू ज़ा फोर माइनस ऑफ फोर और ये हो जाएगा प्लस टू टू ज़ा फोर यानी b square, a square minus two a b plus b square. अब देखो ये इधर आएगा तो माइनस यानी ये कैंसिल हो गया, वन बचा three x plus one is equal to minus of four x plus four, यानी स्क्वायर वाली टर्म तो बची नहीं। It is not a quadratic equation, ई वाली तो quadratic equation है ही नहीं, ठीक है। अगला कर लेते हैं, x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। चलो कर लो, इसके लिए एक पेज और ले लेते हैं। X cube minus four x square तो आएगा x cube minus four x square, ठीक है, plus sorry minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। यही है ना क्वेश्चन, बहुत बढ़िया, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, एक्स माइनस टू का होल क्यूब, ठीक है, तो ये है। अब ये तो ऑलरेडी खुला हुआ है ना, खुला है ना, तो ये आएगा x cube minus of four x square minus of x plus one is equal to, अब a cube minus b cube का फॉर्मूला लिख देता हूं यहां पर अलग से, ए माइनस बी का सॉरी ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होता है a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square, यही है फॉर्मूला बच्चों, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में हमें x को x माइनस टू को होल क्यूब को फॉर्मूले से खोलना है, तो x की जगह a और 2 की जगह b और a माइनस बी, मतलब a की वैल्यू किसके बराबर हो गई x, तो फॉर्मूले को खोल दो जल्दी फटाफट, ठीक है। तो देखो ये हो जाएगा a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. बस a की जगह x है और b की जगह टू है, इस फॉर्मूले में पुटअप है। आया x cube minus of four x square minus of x plus of one, यह आएगा x cube minus of eight minus three two जा सिक्स सिक्स एक्स स्क्वायर, ये आएगा प्लस थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स, ठीक है। तो देखो एक्स क्यूब से तो एक्स क्यूब कैंसिल हो रहा है, बच क्या रहा है माइनस फोर एक्स, इधर आएगा सिक्स एक्स, तो आएगा प्लस का six x square four x square minus x plus one plus eight minus twelve x is equal to zero. मैं सबको इधर लेके आ गया और इस साइड बचा जीरो। मैं ऐसा क्यों करता हूं बच्चों? मैं इसलिए करता हूं क्योंकि मुझे कंपेयर करना होता है a x square plus b x plus c is equal to zero से, और quadratic equation के लिए मुझे एक ही कंडीशन देखनी है, कहीं ए की वैल्यू जीरो तो नहीं है, बस ये देखनी है। तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ए ये है कि एक्स और ये है ट्वेल्व, तो ये आएगा minus of three x thirteen x, ये आ जाएगा plus nine, eight plus one nine is equal to zero. और मेरे प्यारे बच्चों ये एक quadratic equation है, इसका मतलब ये भी एक quadratic equation है जो हमको दिख नहीं रही थी लेकिन है या निकली। तो हमको पूरा सॉल्व करके चेक करना पड़ेगा कि degree of that equation is two और नॉट। इतना क्लियर है? अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट वाला, जो कि है represent the following situation in the form of quadratic equation. मतलब वही उसी फॉर्म में लेके आना है, a x square plus b x plus c. अब ये लेके आ गए इज इक्वल टू जीरो में, उसके बाद आपको इसको सॉल्व करना है। अभी सॉल्व करना स्टार्टिंग में मैंने नहीं सिखाना, सॉल्व करना नहीं है, मतलब मेरे को ये नहीं बताना है कि भैया सॉल्व कैसे होगा। इसके दो से तीन तरीके हैं, कौन कौन से? एक तो फैक्टराइजेशन है, फैक्टराइजेशन मेथड, जिसको हम स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म भी बोलते हैं, बोलो हाँ या ना। इसके बाद है एक फॉर्मूला मेथड या कंप्लीटिंग द स्क्वायर, क्या है? कंप्लीटिंग द स्क्वायर. और एक और मेथड है जिसको हम बोलते हैं formula method. These are the three different method to solve a quadratic equation. और सॉल्व का मतलब होता है to find the value of x, यानी एक्स की वैल्यू को फाइंड करने को ही हम क्या बोलते हैं, सॉल्व करना। क्या मेरी बात पल्ले पर आ गई, समझ में आ गई? ठीक है। तो वो कह रहा है कि हमारे पास एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है, ये रहा, इसका जो एरिया है, इसका जो एरिया है वो कितना गिवन है बच्चों? वो गिवन है, हम्म, कितना गिवन है जल्दी बताओ, 528 मीटर स्क्वायर का एरिया हमको गिवन है। लेंथ और ब्रेथ की कहानी हमको नहीं पता, लेंथ और ब्रेथ की कहानी हमको नहीं पता, क्योंकि एरिया जो होता है वो होता है लेंथ इनटू ब्रेथ, ठीक है। तो उसने बोला आगे तो पढ़ ले, <laughs> आगे तो पढ़। उसने बोला the length of the plot is one more than twice the breadth. Breadth का ट्वाइस करो और उसमें वन जोड़ो। क्या करो? ब्रेथ का ट्वाइस करो, उसमें वन जोड़ो। तो ब्रेथ को एक्स मान लो, अब जिसका ट्वाइस करना उसको कुछ तो मानना पड़ेगा ना। अब इसका ट्वाइस करो, बोलो ये ले, अब इसमें वन जोड़ दो, ये वन जोड़ दिया, क्या बना? ब्रेथ। ब्रेथ की जगह ये ब्रेथ है एक्स और ये क्या बनी? लेंथ। तो उन्होंने कहा लेंथ और ब्रेथ का रिलेशन कुछ इस तरह का है। बोला ठीक है भैया, मान गए। अब क्या बनाने का है? Quadratic equation बनाना है। इक्वेशन तभी बन पाएगी जब कोई कंडीशन पता होगी। तो हमको पता है कि लेंथ को ब्रेथ से मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलता है? एरिया। क्या मिलता है? एरिया। तो quadratic equation तभी बनेगी जब मेरे पास कोई कंडीशन होगी। अब कंडीशन ही नहीं है, इसके आगे कुछ नहीं पता कि एरिया क्या है, तो मैं नहीं बना पाऊंगा। लेकिन मुझे कंडीशन पता है, यानी हम लिखते हैं इसमें अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। क्या बोलते हैं? According to the to the question. Question के अकॉर्डिंग हमने लेंथ और ब्रेथ भी वैल्यू निकाल ली है। अगर ब्रेथ एक्स है तो लेंथ है two times of x plus one, लेकिन इनका मल्टीप्लिकेशन होगा वो किसके बराबर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों? 528। तो x का मल्टीप्लाई 2x से तो आएगा 2x square plus x का मल्टीप्लाई 1 से तो कितना आया? X बन जा, x is equal to 528। इधर आया तो 2x square plus of x minus of 528 is equal to 0। और बच्चों मेरे को सिर्फ quadratic equation बनानी थी इस क्वेश्चन के लिए, हालांकि उसने क्वेश्चन में दिया है कि फाइंड लेंथ एंड ब्रेथ, तो भाई ये मिल गई लेंथ और ये मिल गई ब्रेथ, ये दोनों मिल गई हैं, मल्टीप्लाई करने पर एरिया मिलता है, वो भी निकल गया, और उससे हमने क्या बना दी है? Quadratic equation. क्या मेरी बात पाले में आ गई? एक और सवाल ले लेते हैं, question number three. Question number three करेंगे और question number sorry question number one कर दिया, क्वेश्चन नंबर टू आप करवा देता हूं, और क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर आप खुद से ट्राई करेंगे, ठीक है। <coughs> चलो तो एक काम करते हैं, क्वेश्चन लिख देता हूं आप लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर टू है, मतलब सेकंड का सेकंड है। The product of two consecutive positive integer, बोल रहा है the product of the product of two consecutive positive integer. Positive integer मतलब one two three four zero one two three four ऐसे ही नंबर है, है ना, इंटीजर्स है ना, तो पॉजिटिव है, और जीरो पॉजिटिव नहीं होता ना नेगेटिव होता है। तो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर मतलब नेचुरल नंबर की बात कर रहा है, नेचुरल नंबर। एक्चुअली में पॉजिटिव इंटीजर का मतलब ही नेचुरल नंबर है। इज 306, कंसेक्यूटिव मतलब एक के बाद एक, पहला वन है तो दूसरा क्या होगा? टू, पहला अगर 15 है तो दूसरा क्या होगा? 16, मतलब एक के बाद एक लगातार। Consecutive positive integer is 306। We need to find the integers, तो फाइंड द इंटीजर्स ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन हमको अभी क्या करना है, हमको इसकी quadratic equation बनाना सीखनी है, फिर सॉल्व करना तो हम अगली एक्सरसाइज में कर लेंगे। तो कैसे बनाना है इक्वेशन सुनो। सबसे पहले जो नहीं पता उसको मानना पड़ता है। तो हमने कहा let the first integer, let the first integer be x. अगर पहला इंटीजर x है तो दूसरा क्या हो जाएगा, इसमें जोड़ दो 1। The second integer will be, second integer will be b x plus 1। ये दोनों प्लस होगा, मतलब इसमें 1 प्लस कर, जैसे मैं बताता हूँ 1 है, 1 के बाद 2, 2 के बाद 3, तो 1 में 1 जोड़ो तो 2, 2 में 1 जोड़ो तो 3, ऐसे अगला इंटीजर तभी आता जब पहले वाले में 1 जुड़ जाए। अब वो क्या बोल रहा है, प्रोडक्ट। बेटा ध्यान रखना, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट का मतलब है मल्टीप्लिकेशन। कभी भी कंफ्यूजियाना नहीं। ये उन बच्चों के लिए जो बिल्कुल एकदम जीरो नील बटे सन्नाटा खड़े हुए हैं अभी भी, अभी भी इसकी स्थिति में भी, इनके लिए मैंने अलग से बता दिया। अब इन दोनों का multi according to the question या अकॉर्डिंग टू कंडीशन, ऐसे भी बोल सकते हो, अकॉर्डिंग टू कंडीशन। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन या condition we can say that the product of these number that is x into x plus one, यानी दोनों को मल्टीप्लाई यानी गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा, 306, 306 कर दिया। अब इन दोनों को multiply x square plus x is equal to 306। अब उसको किसके फॉर्म में लेके आ जाओ, लेके आ जाओ a x square plus b x plus c is equal to 0 के फॉर्म में लेके आ जाओ। तो लेके आ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको इधर लेके आ जाओ तो आ जाएगा x square plus x minus of 306 is equal to मेरे प्यारे बच्चों 0। और ये आ गई quadratic equation. और मैं बहुत आसान तरीके से इसको स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म या फिर कंप्लीटिंग द स्क्वायर या फिर फॉर्मूला मेथड यानी श्रीधराचार्य फार्मूला मेथड से इस पूरे सवाल को सॉल्व कर सकता हूं। ठीक है, लेकिन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको सिर्फ बोला गया था कि आप quadratic equation बना लो। क्या समझ में आ गया सबको? एक और कर दूं? चलो एक और कर देता हूं, एक और क्वेश्चन करता हूं, आखिरी तुम्हें करना है। ठीक है, ये एजेस वाले हमेशा दिक्कत करते हैं। वो बोलता है Rohan's mother is 26 year older than him. चलो क्वेश्चन पहले लिख देता हूं अच्छे से। तो थर्ड वाला पार्ट है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 2 का थर्ड। रोहन्स मदर, रोहन एक लड़का है, नाम से समझ में आ रहा है पता नहीं। रोहन्स मदर यानी रोहन की mummy is 26 years older than, is 26 years older than him. मतलब रोहन मम्मी से कितने साल बड़ा है, कितने साल बड़ा है बेटा? कभी बेटा माँ से बड़ा हो सकता है तो मम्मी बड़ी होंगी ना। ओल्डर देन हिम मतलब 26 ईयर ओल्डर, मतलब अगर रोहन एक्स है तो मम्मी कितने की है, एक्स प्लस 26। अगर रोहन 2 साल का है तो मम्मी कितने साल की है, 28 साल की है। अबे एक्स प्लस 2, वाह वाह बेटे वाह वाह Modi ji. The product of their ages, the product, the product of their ages In year 3 years from now, 3 years from now, मतलब अगर मेरे को प्रेजेंट एज मानना पड़ेगी, will be, will be, ये कंडीशन है, will be 360 full angle, 360 मतलब फुल एंगल होता है ना। तो क्या आप बता सकते हैं? हाँ बिल्कुल बता सकते हैं रोहन की एज। तो हम मान लेते हैं कि रोहन की अभी की प्रेजेंट एज कितनी है, एक्स ईयर्स। चलो मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो let the present age, present age of Rohan, तो रोहन की एज कितनी हो जाएगी जल्दी बताओ, एक्स ईयर्स। अभी जो है वो एक्स ईयर चल रहा है, एक्स में कुछ कोई सा भी नंबर हो सकता है, जीरो मत बोल देना बस, है ना, ठीक है, हाँ ठीक है। अब मदर्स एज, तो मदर की एज कितनी हो जाएगी जल्दी बताओ। मदर्स एज भाई 26 साल बड़ी है, तो बेटा एक्स माइनस ट्वेंटी है ना, कितना हो जाएगा, x minus twenty six, x plus, अरे सर प्लस होगा ना यार, अरे आपको इतना भी नहीं पता कि वो मम्मी बड़ी है तो उनकी एज ज़्यादा होगी, हाँ सर पता है, ठीक है। ये दोनों की एज आ गई, बेटे की भी आ गई और मम्मी की भी आ गई। अब वो कह रहा द प्रोडक्ट ऑफ, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन मत करना, लेकिन वही कह रहा the product of their ages 3 साल फ्रॉम नाउ, मतलब आज से 3 साल बाद की एज का प्रोडक्ट। तो अभी तो प्रेजेंट है, 3 साल बाद कितना हो जाएगा, तो 3 इयर्स लेटर। वो फिल्मों में नहीं देखा, आज से 3 साल बाद, फिर वापस आ जाते हैं प्रेजेंट, फिर 3 साल पहले माइनस। तुम्हारी एज अगर आज 2 साल की है तो 3 साल बाद कितनी हो जाएगी, 3 साल ऐड करोगे ना, 3 साल पहले कितनी हो जाएगी, अबे पैदा ही नहीं हुए, 2 साल के तो हो ही घोंचुओ। <laughs> अरे यार, अरे सर माइनस वन, सर माइनस वन, पैदा तो हो जाओ। वो कहते हैं ना, वो झाड़ से निकले नहीं हो और बोल रहे हो माइनस वन, इंटीजर 0 के बाद। हाँ, तो 3 साल यानी 3 इयर्स लेटर लिख के देना उसको, लेटर, ठीक है। वो एक कस्टमर सर्विस का फोन आया, थोड़ा सा बेचारा कम पढ़ा लिखा था, हम हंसी मजाक में बात कर रहे हैं, तो फोन आया, फोन लगाया किसी ने, तो उसने बोला the customer that you are trying to reach is currently unavailable, please try later. तो उसने लेटर लिखा, अब उसको पता नहीं था, तो उसने लेटर लिखना शुरू करा कि मैं, उसने बंदी ने बोला था कि लेटर लिखना है, फिर लेटर लिख रहा है, तो कह रहा है अरे वो कंपनी वाले ने लेटर लिखा, जब पोस्ट आ रहा है, कह रहा पागल हो रहे हो क्या, लेटर नहीं मतलब बाद में कॉल करना, मतलब कुछ समय बाद। तो कितने समय बाद बोल रहा है? तीन साल बाद। कितने साल बाद? तीन साल। बहुत शानदार। तो तीन साल बाद, तीन साल बाद कितना हो जाएगा कहानी? रोहन की एज, रोहन की एज हो जाएगी एक्स प्लस थ्री, इसकी कितनी हो जाएगी? मम्मी की एज कितनी हो जाएगी जल्दी बताओ, मम्मी की एज, हाँ थोड़ा रिस्पेक्टेड वे में, हाँ कितनी हो जाएगी? एज पूछना नहीं चाहिए लेडीजों की, लेकिन क्या करें भैया, हमें तो निकालनी पड़ेगी। तो मम्मी की एज हो जाएगी एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन, है ना, है ना, बहुत शानदार। अब वो कह रहा है कंडीशन के हिसाब से चलो, तो इन दोनों की एज का इस समय जो प्रोडक्ट है, मतलब x प्लस थ्री में मल्टीप्लाई कर दो x प्लस ट्वेंटी नाइन, है ना, x प्लस थ्री में x plus twenty nine multiply कर दो, है ना। अरे ट्वेंटी सेवन है सर, सर क्या लिखते हो, क्या लिखते हो, मतलब हम तारीफ कर रहे हैं, क्या लिखते हो सर, हाँ हाँ हाँ, है ना। तो x plus twenty nine will be equal to तीन सौ साठ डिग्री। नहीं सर ये एंगल नहीं है, ये उम्र है, ठीक है। तो समझ में आ गया। अब यह मल्टीप्लाई होगा तो x into x, x square, twenty nine x, three x, twenty nine का थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री नाइन जा twenty seven, carry over two, three two जा six plus two, eight, eighty seven is equal to three sixty. और इसको इधर ले आओ और इन दोनों को प्लस कर दो तो आएगा x square plus of thirty one x plus of eighty seven. अरे सर थर्टी वन नहीं होगा, थर्टी टू होगा, है ना। हाँ सर मुझे पता है तुम लोग गरीब लोग मेरी ही प्रॉब्लम निकालोगे, खुद में कोई दिक्कत नहीं है, नॉलेज से गरीब। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं बेटे, तो इक्वल टू जीरो, हाँ ठीक है, ठीक है। तो x square plus thirty one x plus minus minus thirty one नहीं होगा सर, अभी भी बोल रहा हूं मैं, गलत लिख रहे हो, ठीक है कोई बात नहीं, अब मेरे को गाली मत बको बेटा, ठीक है। माइनस का तीन सौ साठ में से माइनस करो, माइनस करो, माइनस करो, माइनस करो, तो तीन सौ साठ में से जब सत्तासी माइनस होगा तो बेटा का इसमें तीन बचेगा, इसमें पंद्रह में से आठ जाएगा तो फिर तीन बचेगा, है ना। अरे सर कैसे जा सकता है, पंद्रह में से आठ जाएगा तो बचेगा सात, और इसमें कितना हो जाएगा दो, तो इसमें हो जाएगा टू सेवेंटी थ्री, और two seventy three is equal to, sir two seventy मत लिखो, ठीक है बेटा, तुम मेरी गलतियां निकालते रहो, मैं तुम्हारी गलतियां निकालता रहूंगा, और जब कॉपियां चेक करूंगा ना, ठीक है, तो ऐसी लाल कर दूंगा, लाल पेन से, ठीक है। तो ये बना दी मैंने इक्वेशन। अब आप इसको किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से, मतलब कोई सा भी तरीका आपके पास हो, आप इन सारे सवालों को सॉल्व कर सकते हो with the help of factorization, splitting the middle term, formula method, Shridharacharya formula या कंप्लीटिंग द स्क्वायर. लेकिन वो कोर्स में इस साल नहीं है, वो बोर्ड्स में नहीं आ रहा है। दो हज़ार बाईस तेईस के बैच की बात कर रहा हूं मैं। तो आप चौथा क्वेश्चन आपको खुद से करना है, और ये क्वेश्चन समझ में आ गया सबको, तो बहुत शानदार, बढ़िया तरीके से इसको लिख भी लो, और अभी समझ में आ गया होगा फ्रेमिंग कैसे करनी है आपको लैंग्वेज को, ठीक है, जल्दी से लिख लो।